हेलो एवरीवन, स्वागत है आपके अपने YouTube channel only regular study में। इस वीडियो में मैं आप लोगों को साइंस के 10 क्वेश्चन बताने वाला हूं। यदि आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हों तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि आपको आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल पाए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज के वीडियो का पहला प्रश्न है, ध्वनि तरंगें होती है। ध्वनि तरंगें होती है, इसका पहला ऑप्शन है अनुदैर्ध्य, दूसरा ऑप्शन है अनुप्रस्थ, तीसरा ऑप्शन है अंशतः अनुदैर्ध्य एवं अंशतः अनुप्रस्थ और चौथा ऑप्शन है कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन अनुदैर्ध्य। ध्वनि तरंगे अनुदैर्ध्य तरंगे होती है। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर टू, किसी वस्तु का भार। तो इसका पहला ऑप्शन है उस वस्तु के पदार्थ के गुरुत्व पर निर्भर करता है, दूसरा ऑप्शन है उसके जड़त्व को दर्शाता है, तीसरा ऑप्शन है पृथ्वी द्वारा उस पर लगे आकर्षण बल के बराबर होता है और चौथा ऑप्शन है उसके द्रव्यमान के बराबर होता है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन, उस वस्तु के गुरुत्वीय त्वरण पर निर्भर करता है। किसी वस्तु का जो भार होता है उस वस्तु के गुरुत्वीय त्वरण पर निर्भर करता है। ऑप्शन नंबर वन इसका राइट आंसर होगा।
अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर थ्री, कैथोड किरणों में क्या अनुपस्थित रहते हैं? इसका पहला ऑप्शन है प्रोटॉन, दूसरा ऑप्शन है इलेक्ट्रॉन, तीसरा ऑप्शन है न्यूट्रॉन और चौथा ऑप्शन है परमाणु। तो इसका राइट आंसर होगा option number two electron. Cathode किरणों पे इलेक्ट्रॉन्स उपस्थित होते हैं।
अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर फोर, जड़त्व का गुण। तो इसका पहला ऑप्शन है प्रत्येक वस्तु में होता है, दूसरा ऑप्शन है किसी वस्तु में होता है, तीसरा ऑप्शन है किसी भी वस्तु में नहीं होता है और चौथा ऑप्शन है केवल गतिशील वस्तु में होता है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन, प्रत्येक वस्तु में होता है। जड़त्व का गुण प्रत्येक वस्तु में होता है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर फाइव, विस्थापन की दर है। तो इसका पहला ऑप्शन है चाल, दूसरा ऑप्शन है त्वरण, तीसरा ऑप्शन है वेग और चौथा ऑप्शन है दूरी। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री वेग। विस्थापन की दर को वेग कहते हैं। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्नांकित में कौन शुद्ध पदार्थ है? तो इसका पहला ऑप्शन है दूध, दूसरा ऑप्शन है रक्त, तीसरा ऑप्शन है जल और चौथा ऑप्शन है मिश्र धातु। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी जल। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्नलिखित में कौन मिश्रण है? तो इसका पहला ऑप्शन है बारूद, दूसरा ऑप्शन है चूना पत्थर, तीसरा ऑप्शन है कार्बन डाइऑक्साइड और चौथा ऑप्शन है नाइट्रोजन। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन बारूद। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर एट, निम्नांकित में कौन पदार्थ है? तो इसका पहला ऑप्शन है गंध, दूसरा ऑप्शन है ठंडा, तीसरा ऑप्शन है प्रेम और चौथा ऑप्शन है ठंडा पेय। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी अर्थात फोर ठंडा पेय। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर नाइन, निम्नलिखित में कौन टिंडल प्रभाव को प्रदर्शित करता है? निम्नलिखित में कौन टिंडल प्रभाव को प्रदर्शित करता है? तो इसका पहला ऑप्शन है नमक का विलयन, दूसरा ऑप्शन है दूध, तीसरा ऑप्शन है सोडियम कार्बोनेट का विलयन और चौथा ऑप्शन है स्टार्च का विलयन। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर स्टार्च का विलयन। टिंडल प्रभाव को स्टार्च का विलयन प्रदर्शित करता है। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर टेन, एक कार दो घंटे में सौ किलोमीटर की दूरी तय करती है, इसकी औसत चाल है। तो एवरेज स्पीड का फॉर्मूला होता है डिस्टेंस बट्टा टाइम। तो आपका टोटल डिस्टेंस होगा सौ kilometre, A V is equal to सौ किलोमीटर बट्टा टू आवर। तो आपका सौ का डिवाइड होगा टू से, तो फिफ्टी किलोमीटर पर आवर इसका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर इलेवन, एक किलोग्राम भार कितने न्यूटन के बराबर होता है? एक किलोग्राम भार कितने न्यूटन के बराबर होता है? इसका पहला ऑप्शन है एट पॉइंट एट, दूसरा ऑप्शन है सेवन सेवेंटी एट, तीसरा ऑप्शन है टेन पॉइंट एट और चौथा ऑप्शन है नाइन पॉइंट एट। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी नाइन पॉइंट एट। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, ऊर्जा का व्यावसायिक मात्रक है। ऊर्जा का व्यावसायिक मात्रक है, तो इसका पहला ऑप्शन है किलोवाट, दूसरा ऑप्शन है किलोवाट आवर, तीसरा ऑप्शन है जूल और चौथा ऑप्शन है वाट। तो इसका राइट आंसर होगा option number B kilowatt hour.
अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, आर्द्र वायु में गीले कपड़े सूखते हैं। आर्द्र वायु में गीले कपड़े सूखते हैं तो इसका पहला ऑप्शन है विलंब से, दूसरा ऑप्शन है जल्दी से, तीसरा ऑप्शन है उमस के कारण और चौथा ऑप्शन है ठंड के कारण। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, विलंब से। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, निम्नांकित में कौन तत्व है? निम्नांकित में कौन तत्व है? इसका पहला ऑप्शन है हवा, दूसरा ऑप्शन है ऑक्सीजन, तीसरा ऑप्शन है पानी और चौथा ऑप्शन है लवण। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, ऑक्सीजन। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन और इस वीडियो का आखिरी प्रश्न, सार्वत्रिक स्थिरांक जी का मान निर्भर करता है। सार्वत्रिक स्थिरांक जी का मान निर्भर करता है तो इसका पहला ऑप्शन है वस्तु के द्रव्यमान पर निर्भर करता है, दूसरा ऑप्शन है वस्तु के द्रव्यमान या दूरी से स्वतंत्र होता है, तीसरा ऑप्शन है मापने की विधि पर निर्भर करता है और चौथा ऑप्शन है मान किन्हीं दो वस्तुओं के लिए नियत रहता है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, मान किन्हीं दो वस्तुओं के लिए नियत रहता है। I hope आपको यह वीडियो पसंद आए हो। यदि आपको यह वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।